नमस्कार दोस्तों, welcome to daily inputs. Polity master class series में हमारा आज का टॉपिक है Union and its Territory, संघ एवं इसका क्षेत्र। दोस्तों, indian polity के ऊपर ये पूरा सीरीज SSC, Bank, RRB जैसे नेशनल और स्टेट लेवल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के सभी उम्मीदवारों को मैं हाईली रिकमेंड करूंगा। सिर्फ जितना पढ़ा रहा हूं उतना ही पढ़ो, लेकिन बार बार रिवाइज करो। I can assure you परीक्षा में आपकी कोई तकलीफ नहीं होगी। तो चलो शुरू करते हैं आज का topic, union and its territory. अच्छा दोस्तों, आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो के नीचे एक लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, पहले उसके ऊपर आप क्लिक कीजिए, फिर उसके बराबर में ऐसा एक बेल आइकन आएगा, उसके ऊपर भी जरूर क्लिक करना। इससे क्या होगा कि डेली जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तब सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन चला जाएगा और आपको ढूंढने में कोई परेशानी नहीं होगी। ठीक है। अच्छा, भारतीय संविधान का जब निर्माण हुआ था तब इसमें टोटल 18 भाग था और अब इसमें 25 भाग है। इनमें से पहला भाग है Union and its Territory. पहला भाग में टोटल 4 आर्टिकल्स है। ये 4 अनुच्छेद में भारतीय संघ और इसके क्षेत्रों के बारे में विस्तारित रूप से चर्चा की गई है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इन 4 अनुच्छेदों को अच्छे से पढ़ेंगे। ओके। भारतीय संविधान का पहला अनुच्छेद में कहा गया है, भारत एक राज्यों का समूह नहीं होगा, फेडरेशन ऑफ स्टेट्स नहीं होगा, भारत एक Union ऑफ स्टेट्स यानी राज्यों का संघ होगा। डॉक्टर BR Ambedkar ने भारतीय फेडरेशन को एक संघ बताया, जहां पर भारतीय संघ में राज्यों के पास विभक्त होने का कोई अधिकार नहीं है। तो भारत को एक Union ऑफ स्टेट्स बताया किसने? डॉक्टर BR Ambedkar ने। ओके। अनुच्छेद 1 के अनुसार भारतीय क्षेत्र को 2 पार्ट में बांटा गया है। एक है टेरिटरी ऑफ the states यानी राज्यों के क्षेत्र और दूसरा है Union टेरिटरीज यानी संघ क्षेत्र। Union ऑफ इंडिया में केवल भारत के सभी राज्य है, लेकिन टेरिटरी ऑफ इंडिया में भारत के सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश दोनों ही है। इसका मतलब Union ऑफ इंडिया से टेरिटरी ऑफ इंडिया का व्यापक अर्थ है। ओके। अच्छा दोस्तों, अभी कुछ दिनों पहले जम्मू एंड कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश डिक्लेयर करने के बाद इस वक्त भारत में टोटल 28 राज्य है और 9 केंद्र शासित प्रदेश है। ये लेटेस्ट अपडेट है। ओके। नेक्स्ट है आर्टिकल 2। भारतीय संविधान का दूसरा अनुच्छेद में संसद को ये पावर दी गई है जिसका उपयोग करके जो भारत का पार्ट नहीं है ऐसे राज्यों को भारत के संघ में शामिल कर सकते हैं या नए राज्यों को गठन करने की पावर देता है आर्टिकल 2। लेकिन ध्यान रखना, आर्टिकल 2 में सिर्फ उन राज्यों की बात की गई है जो अभी भारत का भाग नहीं है। ओके, ये पावर संसद के पास रहती है। ठीक है।
आर्टिकल 3 के तहत भारतीय क्षेत्रों के भीतर जो राज्य है इनका पुनर्गठन की पावर संसद को दी गई है। इस अनुच्छेद का इस्तेमाल करके संसद क्या क्या कर सकता है देखो। फर्स्ट ऑफ ऑल, भारतीय क्षेत्रों के भीतर एक नया राज्य बना सकता है। कैसे बनाएगा? सपोज ये एक राज्य है, यहां से कट करके ये एक नया राज्य बन गया। या तो सपोज करो दो या दो से अधिक राज्यों को मिलाकर एक नया राज्य हो गया। या फिर सपोज ये एक राज्य है और बगल में किसी राज्य का थोड़ा पार्ट इसके साथ जोड़ा गया तो ये पूरा बन गया एक नया राज्य। ओके, मतलब कैसे भी इधर उधर से जोड़कर संसद के पास एक नया राज्य बनाने का अधिकार देता है आर्टिकल 3। ओके, नया राज्य बनाने के अलावा किसी भी राज्य के क्षेत्र को बढ़ा सकेगी, घटा सकेगी, किसी राज्य की सीमाओं में परिवर्तन कर सकेगी और किसी राज्य के नाम भी परिवर्तन कर सकेगी। ओके, तो संसद को यह सब कुछ करने की पावर देता है भारतीय संविधान का अनुच्छेद 3। अच्छा, राज्यों को पुनर्गठन करने के लिए संसद में एक स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन बिल पास कराना पड़ता है। तो पास कराने का प्रोसेस एक बार देख लेंगे। First of all, state reorganisation bill को संसद में किसी एक सदन, आइदर लोकसभा या राज्यसभा में लाना पड़ता है। ये बिल लाने के लिए संसद की अनुमति की जरूरत नहीं है। सिर्फ राष्ट्रपति से पहले से अनुमति लेकर इस बिल को लाया जा सकता है। और जिस राज्य का परिवर्तन होगा राष्ट्रपति उस राज्य से अपना विचार पूछता है और एक स्पेसिफाइड टाइम लिमिट के भीतर उस राज्य को जवाब देना पड़ता है। लेकिन ऐसा नहीं कि राज्य का विचार संसद को मानना ही पड़ेगा। राज्य का विचार पार्लियामेंट मान भी सकता है और रिजेक्ट भी कर सकता है। संसद में सिर्फ सिंपल मेजॉरिटी से जो सिद्धांत पास होगा वही फाइनल डिसीजन है। मतलब राज्य पुनर्गठन के बारे में संसद के हाथ में पूर्ण क्षमता है। ओके, और फाइनली पार्ट 1 का लास्ट जो आर्टिकल है, आर्टिकल 4, ये कहता है अनुच्छेद 2 और 3 के अंतर्गत जो जो बिल सदन में पास होंगे उसे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कहा नहीं जाएगा। तो इस तरह के अनुच्छेदों से हम समझ सकते हैं कि भारतीय संविधान कितना फ्लेक्सिबल है। ओके, अच्छा दोस्तों, संविधान का जब निर्माण हो रहा था तब राज्यों का पुनर्गठन कैसे होगा ये एक बहुत बड़ा मुद्दा था। तब दक्षिण भारत से मांग उठने लगी कि भाषाओं के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हो। तो क्या भाषाओं के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन सही होगा, ये स्टडी करने के लिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने सन 1947 में एस.के. धर कमेटी का गठन किया। धर कमेटी ने अपनी फाइनल रिपोर्ट में भाषाओं के आधार पर राज्य पुनर्गठन का आइडिया को पूरी तरह से खारिज किया। यह क्षेत्रीय भावनाओं को बढ़ावा दे सकता है और राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए भाषाओं के आधार पर पुनर्गठन एक बहुत बड़ा खतरा हो सकता है, इसलिए धर कमेटी ने इस आइडिया को रिजेक्ट किया।
इसके बाद धर कमेटी की सिफारिशों को विचार करने के लिए सन 1948 में कांग्रेस का जयपुर सेशन में जेवीपी कमेटी का गठन हुआ। इस जेवीपी कमेटी में 3 सदस्य थे, J for Jawaharlal Nehru, V for Vallabh Bhai Patel and P for Pattabhi Sitaramayya. भाषाओं के आधार पर पुनर्गठन का आइडिया को बाहर सारा सपोर्ट मिल रहा था उस टाइम, लेकिन इसके बाद भी जेवीपी कमेटी ने धर कमेटी की सिफारिशों को मान्यता दिया और लिंग्विस्टिक रीऑर्गेनाइजेशन का आइडिया को रिजेक्ट किया। लेकिन धीरे धीरे दक्षिण भारत में एजिटेशन इतना ज्यादा हो गया था, फाइनली कांग्रेस को पीछे हटना पड़ा और सन 1953 में तेलुगु भाषाओं के लोगों के लिए आंध्र प्रदेश राज्य का गठन करना पड़ा। आंध्र प्रदेश भारत का पहला राज्य है भाषाओं के आधार पर जिसका गठन हुआ। इसके बाद आंध्र प्रदेश को देखकर पूरे भारत के अलग अलग क्षेत्रों में भाषाओं के आधार पर राज्य पुनर्गठन की मांग को बढ़ावा मिली। ऐसी स्थिति में लिंग्विस्टिक आधार पर रीऑर्गेनाइजेशन की समस्याओं को डीपली स्टडी करने के लिए भारत सरकार को प्रेशर में आकर सन 1953 में 3 सदस्यों का एक स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन का गठन करना पड़ा। इस कमीशन के हेड थे फजल अली, इसलिए इस कमीशन को फजल अली कमीशन भी कहा जाता है। ओके, हाँ, लेकिन फजल अली कमीशन ने भी पिछले आयोगों की तरह एक राज्य एक भाषा का आइडिया को पूरी तरह से खारिज किया। ओके, तो क्लियर है सब कुछ? ठीक है। तो दोस्तों union and its territory topic को यहां पर हम खत्म करते हैं। इस टॉपिक के ऊपर जितना मैंने आपको पढ़ाया, आर्टिकल 1 to 4 और 3 कमिटीज, सिर्फ इतना ही आपके लिए काफी है। परीक्षा में अगर सवाल पूछा गया तो इसी में से आएगा, इसके बाहर कुछ आता नहीं। तो अगेन मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा, आप जितना ज्यादा बार हो सके रिवाइज करो। ओके, अच्छा दोस्तों, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस बटन के ऊपर फटाफट क्लिक कीजिए और इसके बराबर में एक बेल आइकन आएगा इस तरह का, उस पर भी आप जरूर क्लिक करना, ताकि इस चैनल में जब भी कोई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। एनीवे, अच्छा लगा तो आपका काम है सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करना और नीचे कमेंट में अपना रिव्यू डालना। उसके बाद फेसबुक, व्हाट्सएप में जितने सारे एक्टिव ग्रुप्स हैं वहां आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को प्लीज शेयर करें। So guys, hope you enjoyed the video. और इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो वो आप नीचे कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। And follow daily inputs regularly. Believe me, cracking exam was never so easy before.